हेलो नमस्कार दोस्तों, innovationstudy चैनल में आपका स्वागत है। Welcome to innovationstudy channel. चलेगा, जो हमारा टॉपिक चल रहा था डिटर्मिनेट यानी सारणिक, आज उसको आगे बढ़ाते हैं। और आपने पीछे वाली क्लासें आप अटेंड कर रहे हैं, अगर आपने ज्वाइन नहीं किए क्लास, अगर नहीं देखी है तो स्टार्टिंग से देखिए डिटर्मिनेट को। डिटर्मिनेट के बाद में, डिटर्मिनेट से पहले आपने मैट्रिक्स कंप्लीट किया है, मैट्रिक्स के बाद में डिटर्मिनेट शुरू किया है, और डिटर्मिनेट के बाद में अपन प्रतिलोम मैट्रिक्स यानी ए इनवर्स पढ़ना सीखेंगे। और इसके बाद में जो क्रेमर रूल आता है, जो मैट्रिक्स रूल आता है, वो अभी अपन आगे पढ़ने वाले हैं। उससे भी पंद्रह पंद्रह नंबर के क्वेश्चन आएंगे, तो कंटिन्यू क्लास को ज्वाइन कीजिएगा। डेली क्लास आपकी आती है, कोई टेक्निकल इशू नहीं आता है। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, पास में लगी बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि अब प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास में पहुंचे। तो आज की क्लास का गाइस पहला ही क्वेश्चन आपको सामने दिखाई दे रहा है कि एक डिटर्मिनेट आपको दी गई है, उसमें L अनुपात M ज्ञात कीजिए। एक शॉर्ट स्वीट और छोटा सा क्वेश्चन है, देखिएगा कैसे कर पाओगे इसको। इसमें हमें आ, दो गुणा दो की डिटर्मिनेट हल करनी आती है, तो L का गुणा तीन के साथ में करेंगे, माइनस में दो का गुणा M के साथ में करेंगे इज इक्वल टू जीरो। तो ये वैल्यूज आएगी थ्री एल माइनस में two M is equal to zero. ये टू एम इस साइड चला जाएगा तो थ्री एल प्लस का हो जाएगा टू एम। हमें लेके आना है L अनुपात M, यानी L बटा N लेके आना है। तो यहां पे क्या बनेगा, L भाग लगाओ भी, किसका भाग लगाओगे, इसके नीचे M का भाग लगाओ, तो ये यहां पे बनेगा L बटा M और ये बनेगा दो बटा तीन, यानी L के नीचे तो M आ गया और दो के नीचे तीन आ गया, तो ये बनेगा, यानी हमें लेके आना है L अनुपात M, तो इसका मान आएगा दो अनुपात तीन, दो अनुपात तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। समझ में आया? समझ में आया तो एक बार थम्स अप कर दीजिएगा। चलिएगा नेक्स्ट पे चलते हैं। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, सारणिक के द्वितीय पंक्ति के अवयवों की उपसारणिक ज्ञात कीजिए। इस सारणिक की द्वितीय पंक्ति कौन सी है, तीन छह पांच, ये है तीन छह पांच के अवयवों की उपसारणिक। उपसारणिक आप जानते हैं, एक तो होता है सहखंड, एक होता है सहखंड जो अपन ने निकाला था एडजॉइंट, आगे निकालेंगे सहखंड, और एक होता है उपसारणिक। अब उपसारणिक होते हैं छोटी सारणिक। लिखेंगे द्वितीय पंक्ति के एलिमेंट कौन से हैं, तीन, तो लिखेंगे तीन की उपसारणिक।
तीन की उपसारणिक। अब तीन यहाँ पे है ना, ये पहला कॉलम छोड़ो और दूसरी रो छोड़ दो, पहला कॉलम छोड़ो दूसरी रो छोड़ दो, कौन सा आएगा? तीन चार आठ नौ, तीन चार आठ नौ। आगे आपको हल नहीं करना, बस तीन की उपसारणिक तीन चार आठ नौ, तीन चार आठ नौ। अब इसके बाद में दूसरा एलिमेंट क्या है? छह, तो छह की उपसारणिक, छह की उपसारणिक, तो छह की उपसारणिक, दूसरा कॉलम छोड़ो दूसरी रो छोड़ दो, तो ये बनेगा दो चार एक नौ। इसके बाद में आता है पांच की उपसारणिक, पांच की उपसारणिक, और पांच की उपसारणिक यानी तीसरा कॉलम छोड़ो और दूसरी रो छोड़ दो, तो ये बनेगा दो तीन एक आठ, दो तीन एक आठ, दो तीन एक आठ। इस प्रकार से अपन क्या निकाल पाएंगे, इसकी उपसारणिक निकाल पाएंगे। उपसारणिक होती है जैसे तीन गुणा तीन की है तो ये दो गुणा दो की आएगी, उपसारणिक उससे एक कम की ही आएगी। जैसे दो गुणा दो की होती है ना, तो उपसारणिक इसका मान क्या होता है, इसके सामने वाला ही मान हो जाएगा, इसके सामने वाला ही मान हो जाएगा। जैसे दो का उपसारणिक कितना होता है आठ, आठ का उपसारणिक कितना होगा दो होगा, एक का उपसारणिक होगा तीन और तीन का उपसारणिक क्या होगा एक। दो गुणा दो में तो ये होता है, तीन गुणा तीन में दो गुणा दो की सारणिक बनेगी, वो इसकी क्या हो जाएगी, उपसारणिक हो जाएगी। तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट पे। अब देखिएगा तीसरा क्वेश्चन है कि दर्शाइए कि ये डिटरमिनेंट गिवन है, इसका मान आपको लेके आना है फोर ए बी सी। कैसे लेके आओगे? सबसे पहले कोई कंडीशन यहाँ पे कॉमन आ रही है तो देख लो, ऐसी कोई कंडीशन है नहीं जो इसमें कॉलम और रो में करने से हमारे पास में कुछ एक कंडीशन कॉमन आ जाए, कॉमन तो आएगा नहीं कुछ। अब इसमें ये प्रोसेस देख लो कि कहीं ना कहीं कोई जीरो बन रहा है क्या, अगर कहीं ना कोई कुछ जीरो बन रहा है तो जीरो बना लीजिएगा। इसके बाद में हल करेंगे तो प्रोसेस जो कैलकुलेशन है वो कुछ छोटी हो जाएगी हमारे पास में। तो मैं यहाँ पे एक संक्रिया लगा रहा हूं कि संक्रिया, संक्रिया आर वन में लगाऊं मैं, आर वन माइनस में आर टू प्लस में R three, R two plus में आर थ्री, यानी इन दोनों को जोड़ के इस <coughs> इसमें से घटाते हैं, इन दोनों को जोड़ के बी प्लस सी है, जोड़ेंगे बी प्लस सी बनेगा और घटाएंगे तो यहाँ पे जीरो बन जाएगा, इसलिए मैंने ये संक्रिया यूज की है।
तो ये बन जाएगा B plus C, B plus C जोड़ेंगे घटाएंगे जीरो, ये है इसमें से जोड़ो, ए से ए कटेगा जीरो, ए यहाँ पे तो आ जाएगा, ए से ए कट जाएगा, लेकिन इन दोनों को जोड़ोगे तो सी और सी टू सी, और घटाओगे तो माइनस का कितना आएगा टू सी। करके देख लेना अभी, A minus C plus A plus C, ये कितना होगा ए माइनस में सी और सी टू सी माइनस में ए, ये तो कट जाएगा, मान कितना बचेगा माइनस के टू सी। इनको जोड़ो बी और बी टू बी, ये इसमें से घटाओगे तो ये बनेगा माइनस के टू बी, ये बनेगा बी, ये बनेगा सी, यहाँ पे बनेगा सी प्लस में ए, ये बनेगा सी, <coughs> ये बनेगा बी, ये बनेगा ए प्लस में बी। यहाँ तक समझे। अब इसके बाद में देखिएगा एक जीरो बन गया, कोई दूसरा जीरो बनने की कोशिश नहीं कर रहा है यहाँ पे, तो क्या करोगे, अब इसका प्रसार कर दो, और कौन से प्रथम कॉलम के अकॉर्डिंग कर दो, प्रथम कॉलम के अकॉर्डिंग करो। तो मैंने लिख दिया सी वन से प्रसार करने पर, सी वन से प्रसार करने पे बनेगा, ये तो जीरो है, प्लस माइनस, माइनस का बी, इसको छोड़ना है इसको, ये आएंगे माइनस के टू सी माइनस के टू बी, ये बनेगा सी, ये बनेगा ए प्लस में बी, और प्लस माइनस ये बनेगा प्लस सी, <coughs> ये बनेगा माइनस के टू सी माइनस के टू बी, ये बनेगा सी प्लस में ए और ये बनेगा बी, ये बनेगा माइनस के बी, गुणा कर दो इस सी का इसके साथ में, तो ये बनेगा माइनस का टू ए सी माइनस का टू बी सी, ये माइनस और minus plus two B C plus का to B C plus C, इन दोनों का गुणा करो माइनस के टू बी सी, इन दोनों का गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा प्लस, ये माइनस है इसको क्या कर देगा प्लस, और ये बन जाएगा two B C plus two A B, तो B C two B C plus minus कटेगा, टू बी सी माइनस का ये प्लस का कट जाएगा, तो वैल्यू कितनी आएगी आगे देखिएगा, वैल्यू आएगी माइनस का बी बाहर है, ठीक है, और माइनस के टू ए बी माइनस का टू ए सी प्लस सी बाहर है और ये है टू ए बी, इनको माइनस और माइनस का गुणा प्लस का two A B C plus two A B C कितना हो जाएगा, four A B C, four A B C is equal to R H S. L H S बराबर क्या आ गया, एल एच एस साइड लेके चले थे, यहां पे लिख देना L H S side, L H S side आप लेके चले थे और यहां पे क्या आ गया, आर एच एस आ गया। Two A B C, two A B C जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, फोर ए बी सी आएगा। दैट इज क्लियर, ये आपको लेके आना था, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अब चलते हैं अपन नेक्स्ट पे। अब देखिएगा स्टूडेंट, यहाँ से फोर नंबर क्वेश्चन आपको एक डिटर्मिनेट दी गई है, इसकी आपको वैल्यू लेके आनी है और पांच नंबर में आगे भी आपको डिटर्मिनेट में वैल्यू लेके आनी। तो चलिएगा हल करते हैं इसका। सबसे पहले आपको दिखाई दे रहा होगा कि पहले कॉलम में, दूसरे कॉलम में और तीसरे कॉलम में, पहले कॉलम में ए स्क्वायर कॉमन आ रहा है, दूसरे कॉलम में बी स्क्वायर कॉमन आ रहा है, तीसरे कॉलम में सी स्क्वायर कॉमन आ रहा है। तो यहां पे लिखेंगे सी वन से A square, C two, C two से बी स्क्वायर व सी थ्री से सी स्क्वायर कॉमन लेने पर, इससे कॉमन लेने पर क्या बनेगा, ये बन जाएगा A square B square C square common ले लिया, ये बना है जीरो, ये बना है बी, ये बना है सी। यहां पे बी स्क्वायर कॉमन आ गया तो ए बच गया, जीरो बन गया, सी बच गया। यहां पे ए बी और zero, A square B square और सी स्क्वायर। इसके बाद में हमें ये डिटर्मिनेट गिवन है, इससे ए स्क्वायर कॉमन आ गया, इससे बी स्क्वायर कॉमन आ गया, इससे सी स्क्वायर कॉमन आ गया। ये हमारे पास में डिटर्मिन डिटर्मिनेट गिवन है। तो अब इसमें अपन मैक्सिमम जीरो बनाने की कोशिश करेंगे, या इसमें से कोई और कॉमन आ रहा है तो और भी कॉमन ले सकते हैं। जैसे पहली पंक्ति में ए कॉमन आ रहा है, दूसरी पंक्ति में बी कॉमन आ रहा है और तीसरी पंक्ति में सी कॉमन आ रहा है। तो ए बी सी अपन ने और कॉमन ले लिया इसमें से ए बी सी, तो ये क्या बनेगी डिटर्मिनेट, अब बन जाएगा जीरो एक एक।
एक जीरो एक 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 जीरो, ये बन गया। अब इसमें से या तो जीरो बनाओ इसको या इसका प्रसार करो, तो ए का ए की ए की स्क्वायर का ए के साथ में मल्टीप्लाई ए की क्यूब बनेगा, ए की क्यूब डॉट बी की क्यूब डॉट सी की क्यूब। इस डिटरमिनेंट का सॉल्यूशन करेंगे तो जीरो, ये तो ऑलरेडी जीरो है, करने की आवश्यकता ही नहीं, माइनस में एक। अब देखो इसको छोड़ना है, इसको छोड़ना है, प्रथम रो के अकॉर्डिंग इसका क्या कर रहे हैं, प्रसार कर रहे हैं, तो माइनस का एक, ठीक है, इसको छोड़ दो, यहां पे मैं कोष्टक लगा देता हूं, इसको छोड़ना है, इसको छोड़ना, क्या बच गया, एक का मल्टीप्लाई जीरो के साथ में, ये बनेगा, डिटरमिनेंट लिख दो एक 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 जीरो, ज़्यादा बेटर रहेगा डिटरमिनेंट लिखो तो, प्लस का एक ये रहेगा, इसको छोड़ना है, ये एक जीरो एक एक, ठीक है, ये मान आएगा आपके पास में A cube dot B cube dot C cube minus का एक, इसके साथ में गुणा जीरो, जीरो माइनस एक, एक एकम एक, तो माइनस एक आएगा, प्लस एक, इनका गुणा एक एकम एक माइनस में जीरो, तो ये होगा A cube dot B cube dot C cube, एक गुणा एक एक प्लस एक गुणा एक, तो इसका मान आएगा एक और एक कितना हो जाएगा दो, two A cube B cube dot C cube, ये इसका क्या आएगा राइट आंसर हो जाएगा, two A cube dot B cube dot C cube आ गया इसका मान। अब इसके बाद में देखिएगा सेकंड नंबर क्वेश्चन आता है हमारे पास में, सारणिक का मान ज्ञात कीजिए। तो सारणिक इसमें सबसे पहले इसका सॉल्यूशन लिख देते हैं हल करते वक्त, पहले इसकी स्क्वायर लिख दो, क्या क्या बन रही, एक की स्क्वायर एक, दो की स्क्वायर चार और तीन की स्क्वायर नौ, दो की स्क्वायर चार, नौ सोलह, नौ सोलह और पच्चीस, नौ सोलह और पच्चीस। अब कोई कंडीशन नहीं लग रही, कोई कॉमन ले तो ऐसे तो नहीं बनेगा, क्या करें, कोई मैक्सिमम दो जीरो बनाए, तो दो जीरो कैसे बनाएगा, चार में से इसको चार से गुणा करके घटाएं तो जीरो बनेगा, नौ में से इसको नौ से गुणा करके घटाएं तो जीरो बन जाएगा, ऑलरेडी बन रहा है। तो मैं यहां पे संक्रिया लगा रहा हूं, संक्रिया ध्यान से देखना, संक्रिया है सी टू में फोर गुणा सी टू में क्या करना है, घटाना है, सी टू से तो घटाना है फोर सी वन को गुणा करके, सी थ्री में लगाएंगे तो सी थ्री में से घटाओगे नौ सी वन करके, क्या करोगे नौ सी वन करके, तो ये बनेगा एक चार नौ, ये तो ऑलरेडी लिख देना ऐसे ही सेम का सेम। अब इसमें से घटाओगे, सी टू में से सी वन को चार से गुणा करके घटाओगे तो चार एक कम चार, चार माइनस में चार जीरो, चार चौके सोलह, नौ माइनस सोलह, नौ माइनस के सोलह माइनस के सात, नौ चौके छत्तीस, तो लिखोगे सोलह माइनस में छत्तीस, तो ये आएगा माइनस के बीस, कितना आएगा माइनस के बीस। इसके बाद में इसमें से घटाओगे नौ से सी थ्री में, सी थ्री माइनस में नौ सी वन, तो नौ माइनस में नौ जीरो, सोलह, नौ चौके छत्तीस, <coughs> ये बनेगा माइनस के बीस, <coughs> पच्चीस, नौ चौके छत्तीस, पाँच ग्यारह, माइनस के क्या, हम माइनस के ग्यारह, सॉरी नौ से गुणा कर रहे हैं तो नौ ने इक्यासी करना है। यहाँ पे क्या करना है, इक्यासी, नौ ही किया ना यहाँ पे, यहाँ पे और देख लेना नौ चौके छत्तीस, ठीक है, नौ निम इक्यासी, तो इक्यासी में से पच्चीस को घटाओगे तो ये बनेगा छः, और यहाँ पे बच गया सात, सात में से दो जाएंगे तो पाँच, तो माइनस के कितने आएंगे छप्पन, माइनस के आगे छप्पन। अब इसमें से मैक्सिमम दो जीरो बन गए, किसमें, पहली पंक्ति में दो जीरो बन गए, तो इसके अकॉर्डिंग इसका क्या करेंगे अपन, प्रसार करेंगे। तो इसके अकॉर्डिंग इसका प्रसार क्या बन जाएगा, ये बनेगा एक, इसको छोड़ना है, इसको छोड़ना है, तो माइनस के सात, माइनस के बीस, माइनस के बीस, माइनस के छप्पन, और ये माइनस का जीरो और ये प्लस का जीरो, तो ये बन जाएगी वैल्यू। अब आगे इन दोनों का गुणा, तो माइनस और माइनस का गुणा प्लस सात छः के बयालीस, चार, सात पाँच पैंतीस और चार उनचालीस, कितना आएगा उनचालीस, माइनस माइनस और माइनस प्लस, प्लस और माइनस माइनस, बीस बीस या चार सौ, बीस की स्क्वायर होती है, बीस को बीस से गुणा करो तो चार सौ, तो ये वैल्यूज आएगी माइनस के आठ, माइनस के आठ। चेक कर लेते हैं बेटा एक बार कितना आएगा इसका आंसर, यहाँ पे माइनस के आठ is the right answer, that is clear, ये इसका राइट आंसर होगा। कैसे किया समझ में आया? ये संक्रिया समझनी अति आवश्यक है, अगर संक्रिया आपके समझ में आ जाती है तो नो प्रॉब्लम, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब अपन करते हैं नेक्स्ट। अब देखिएगा स्टूडेंट, नेक्स्ट क्वेश्चन है छह नंबर क्वेश्चन। एक आपको डिटर्मिनेंट गिवन है, इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू ये आएगी, इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू ये आएगी, ये हमें लेके आनी है, प्रूव करना है। आंसर आपके सामने है।
तो थोड़ा दिमाग लड़ाइएगा, यहाँ से एल एच एस साइड लेके चलेंगे तो कोई A plus B plus C वाली कोई कंडीशन बन रही है क्या, वो हमें देखना जरूरी है। तो यहाँ से मैं अगर तीनों को जोड़ूं, यहाँ पे ए, यहाँ पे ए, ठीक है, यहाँ पे सी, यहाँ पे सी, यहाँ पे बी, यहाँ पे, सभी में A plus B, A plus B, A plus B, A plus B बनेगा। तो संक्रिया लगा दें। संक्रिया ये है कि आर वन, संक्रिया ये है कि R one, R one plus R two plus R three, R one plus R two plus R three ये बने। तो तीनों को एक साथ जोड़ दें तो यहाँ पे बनेगा two A plus two B plus two C, ये बनेगा two A plus two B plus two C, और ये बनेगा A plus B plus C, ये बनेगा सी प्लस ए, ये बनेगा बी प्लस सी, और ये बनेगा बी। ये है ए प्लस बी, ये बनेगा सी प्लस ए, और ये बनेगा सी। That is clear. सभी में से क्या कॉमन आ रहा है देख लो, दो कॉमन आ रहा है इसमें, तो लिखेंगे A plus B plus C, इसमें से दो कॉमन आएगा तो बनेगा ये A plus B plus C, A plus B plus C, और ये बनेगा A plus B plus C, ये बनेगा सी प्लस ए, और ये बनेगा ए प्लस बी, ये बनेगा B plus C, C plus A, ये बी और ये सी। अब A B C, A B C, A B C तीनों पहली रो में से कॉमन आ रहे हैं, तो यहां पे लिख दो A plus B plus C, तो ये डिटर्मिनेंट बन जाएगी दो दो, ये बनेगा एक, यहाँ पे सी प्लस ए, ये बनेगा ए प्लस बी, ये बनेगा बी प्लस सी, और सी प्लस ए और बी सी, ये बनेगा बी और सी। इतना करने के बाद में <coughs> इसमें कोई मैक्सिमम दो जीरो बनाओ, तो अगर अपन घटाएं सी वन में से सी टू घटाएं और सी टू में से सी थ्री को घटाएं दो से गुणा करके, संक्रिया लिख रहा हूं मैं यहां पे साइड में, संक्रिया संक्रिया रहेगी C one, C one minus में सी टू व संक्रिया C two, C two minus में two C three, C two minus में टू सी थ्री। तो ये वैल्यूज आएगी A plus B plus C, A plus B plus C, और ये बन जाएगा अब आपके पास में जीरो बी। यहाँ इसमें से घटाएंगे तो सी से सी कटेगा, ए माइनस में बी बचेगा, और यहाँ से ए से ए कट जाएगा, बी माइनस में सी बचेगा। सी टू में से घटाएंगे इसको दो से गुणा करके तो ये जीरो, इसको दो से गुणा करोगे इसमें से घटाओगे माइनस का टू बी बनेगा, यहाँ पे प्लस का बी है तो सी माइनस में बी बचेगा, ये माइनस का टू सी बनेगा तो ए माइनस में सी बचेगा, और ये एक बी और सी, एक बी और सी है। अब जो मैक्सिमम दो जीरो बन गए उस रो के अकॉर्डिंग इसका क्या करेंगे, प्रसार करेंगे। तो ये बनेगा A plus B plus C, ये जीरो ये zero, plus minus plus, plus का एक, ये इसको छोड़ दो इसको छोड़ दो, ये बनेगा A minus B, C minus में B, B minus C, A minus में सी है भी, यहाँ पे सी कर देना बेटा। अब इनका प्रसार करो, A plus B plus C, इन दोनों का गुणा, ए का ए के साथ में ए स्क्वायर माइनस में ए सी, बी का माइनस में ए बी, माइनस में ए बी माइनस और माइनस प्लस बी सी, इन दोनों का गुणा, लेकिन बाहर क्या लगेगा, बाहर माइनस लगेगा तो बी सी, और ये बनेगा माइनस में बी स्क्वायर माइनस में सी स्क्वायर और माइनस और माइनस प्लस बी सी, बाहर माइनस है, ओपन कर दो माइनस को, A plus B plus C, ये A square minus A C minus A B plus B C minus B C, minus और minus plus B square minus और minus plus C square minus और प्लस माइनस बी सी, जो कट रहा है उनको काट दो, बी सी प्लस का है, बी सी माइनस का है, ठीक है। चलो ये कटा गया, एक बी सी यहाँ पे है ऑलरेडी, चलो कोई बात नहीं। यहाँ पे ए सी है और कोई नंबर नहीं कट रहा क्या, और कोई नंबर नहीं कट रहा तो इसको लिख दीजिएगा। ये बनेगा A plus B plus C और ये होगा A square plus B square plus C square, minus common ले लिया ए बी बी सी और ए सी, ए सी, ये कंडीशन बनेगी। हमें लेके क्या आनी है, ए की क्यूब प्लस बी की क्यूब प्लस सी की cube minus three A B C. अब इसका जो आगे जो प्रोसेस रहेगी मल्टीप्लाई की वो क्या रहेगी, यहां से यही रहने वाली है, ठीक है। तो इनका मल्टीप्लाई करके मैं चलो प्रूव कर देता हूं, आपके दिक्कत रहेगी कि सर ने क्या निकाल दिया। इस ए का मल्टीप्लाई मैं आगे इस साइड में कर रहा हूं, ए का मल्टीप्लाई सभी के साथ में करूंगा तो थोड़ा ध्यान देना, बाहर भी माइनस है बेटा, और इस माइनस का भी मैं अंदर मल्टीप्लाई करवा दूं तो कोई दिक्कत नहीं है। अंदर मल्टीप्लाई करवा दूं तो मैं यहीं पे करवा देता हूं, फिर बाद में गड़बड़ होगी। तो मैंने माइनस कर दिया सभी की जगह, जो प्लस था वो क्या हो जाएगा माइनस, जो कि ऑलरेडी ऊपर दिया गया है, मैंने माइनस कॉमन लिख के किया था, ठीक है। अब मैं ए का मल्टीप्लाई सभी के साथ छः के छः के साथ, बी का छः के साथ और सी का छः के छः नंबरों के साथ में करूंगा, तो ये बन जाएगा आगे की जो प्रोसेस ए की cube plus A B square. यहां से देख लीजिएगा थोड़ा ज्यादा समझ में आएगा। इस ए का मल्टीप्लाई ए स्क्वायर, ए की क्यूब बन गया, plus A B square plus A C square, इसके साथ में आएगा माइनस का आएगा A square B minus A B C, ये आएगा माइनस ए बी सी आ गया माइनस ए स्क्वायर सी, ठीक है। अब बीच में साइन लगेगा प्लस, बी का करो तीनों के साथ छह के साथ, बी की cube plus sorry B A square के साथ में करना है ना, तो यहां पे स्क्वायर कर दो, तो ये बनेगा B A square plus B की cube plus B C square, और ये बनेगा माइनस ए बी स्क्वायर, इसके साथ में करोगे तो माइनस बी स्क्वायर सी, और ये बनेगा माइनस ए बी सी। अब सी का करो सभी के साथ, plus C A square plus C B square plus C की cube minus A B C minus में बी सी स्क्वायर माइनस में ए सी स्क्वायर, ये कंडीशन है। अब जो कट रहा है उनको काट दो, अच्छे से देखना ए बी स्क्वायर कहां पे कोई ना कोई माइनस का मिलेगा, A B square A B square, A C square plus का है, ए सी स्क्वायर देखना है, ए सी स्क्वायर माइनस का है, ए स्क्वायर बी और ए स्क्वायर बी, ये रहा प्लस का, ठीक है। ए स्क्वायर सी माइनस का है, ए स्क्वायर सी प्लस का है, सी बी स्क्वायर प्लस का है और सी बी स्क्वायर माइनस का है, बी सी स्क्वायर प्लस का है, बी सी स्क्वायर माइनस का है। तो यहां पे क्या बच गया, अब हमारे पास में बच गया है ए की क्यूब प्लस बी की क्यूब प्लस सी की cube minus A B minus A B minus A B minus के three A B C minus के three A B C is equal to R H S, is equal to R H S. That is clear. Question समझ में आया ना? थोड़ी कैलकुलेशन बड़ी है, कोई दिक्कत नहीं, यहां तक भी आप कर सकते हैं। अगर आप सेटिस्फाई नहीं हो, होते हैं तो मैंने ये प्रोसेस आपको करके बताई है। तो क्लास कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आज की क्लास में अपन ने छह क्वेश्चन किए हैं, आगे भी शायद एक या दो क्लास में इसको कंप्लीट कर लेंगे डिटर्मिनेंट को। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, पास में लगी बेल आइकन को दबाएं, क्लासों को ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में शेयर कर दें ताकि हमारा भी मोटिवेशन बना रहे, क्योंकि सुबह सुबह आपको क्लास देते हैं और उस टाइम अगर आप मैथ पढ़ते हैं तो बहुत ही बढ़िया मैथ सुबह सुबह ज़्यादा समझ में आता है, तो आपके लिए बेटर है ये क्लासें, डेली अटेंड कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा ताकि हमारा भी मोटिवेशन बना रहे। तो गाइज आज की क्लास में इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे कुछ नए के साथ। जय हिंद, जय भारत।